पिछले दस साल से तो यही बुक करा रहा हूं बच्चो को तो देखो पहले मैंने बताया था कि लास्ट में सवाल में आपसे क्या बोला जा सकता है बताया था ने एक सवाल देदेगा आपको वो दो तरीके से पूछ लेगा इसमें वही है क्या बोल दिया आपको ब्रांच डेटर से बनाईए और लास्ट में बोलता है वेरिफाइड नेट प्रॉफिट वाला सिस्टम से बना लो और हो जाएगा वेरिफाइड तो इसको दोन अग्जाम में नहीं आएगा न एक यह अपने आपको चेक करने के लिए आप सीख रहे हो जो सही सीख रहे हो कितना सीख रहे हो मतलब कि आपको एक पता देना कि दोनों मैथड में से प्रॉफिट सेम ही आता है चलिए सवाल आपके सामने है दीपक कहना है कि सर वाटसप पर वाटसप पर डाउट सॉल्व बिल्कुल करते हैं लेकिन कल से आपको पता यह के स्टेटेजी चल रहा था थोड़ा बहुत तो कल से मैंने किसी का डाउट सॉल्व नहीं किया है करते हैं वैसे कल से डाउट सॉल्व नहीं किया है मैंने फिलाल एक दो दिन हो गए थोड़ा बहुत इसी में बिजी रह गए बाकी डाउट आपके सॉल्व होंगे और जैसे आपके लाइव क्लास के अंदर तो जो मर्जी पूछो मैं तो बताई दूँगा जो वाटसप वाले डाउट है वो थोड़ा सा एक दो दिन में ठीक हो जाएगा वो ब्रांच स्टॉक बनाना एड्जस्मेंट बनाना ब्रांच प्रॉफिट लॉस्स बनाना स्टॉक रिजर्व अकाउंट बनाना स्टॉक रिजरव पे मैं कोश्चन मार्क लगा दूँगा अभी नहीं सिखाऊंगा क्योंकि वह बच्चा कंफ्यूज हो जाता है अब सबसे ल अगर हम देखे ना इसको अगर आप ठीक से एक बार और जितने कोश्चन मैं करवा रहा हूं जितने कॉंसर्प्ट करा रहा हूं एक बार आप ठीक से ढंग से देख लो आप इसको अगर तो उसमें क्या रहेगा आपका रिवाइज हो जाएगा अच्छे से और आपको प्रॉब्लम ही नहीं आनी डेटर अगेन यहां बना लेते हैं यह बाद जाएज रहा हूं रहा है यह बाद जाएज है यह ब्रांच इस्टाक्व मैं particular debit credit नहीं लिख रहा है आपको नहीं लिखना आपने भी लिखना है यह data account ठीक है सर एक पीछे बना लेते हैं एक और account करने लिखने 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 नहीं लिखने कैसे करने नहीं करने जरूर ध्यान दीजिएगा 10 से 15 दिन में आप लोग का हो जाता है तो बहुत बढ़िया बात है हूँ शाम की timing है कितने बज़े की timing है लोके TTS 5 से 6 तो TTS 5 से 6 तो अभी चल रहा है और लेकिन यह TTS नहीं रहने वाला इसे हम regular करने जा रहे हैं तभी इसलिए बस करता होगा TTS में कहा होगा इसे regular करने वाले और ऐसा हो भी सकता है कि एक पार्ट आपको आनंसर करवा रहे हैं तो एक पार्ट जल्दी कवर करवाने के लिए साइद एक पार्ट जो है पार्ट्नरशिप अक्ट वाला वह मैं करवा दू फटाफट और एल्ली वाला मैं करा दू क्यूर्कि यह मेराई सब्जेक्ट है आगे चलके मुझे अपको पार्ट्नरशिप उसमें पढ़ाना ही तो बस मुझे अलाइन करना होगा जो Indian contract act है न ओफर है acceptance है या फिर आपका quasi contract है या फिर आपका जो भी other contracts बन जाते हैं उसके अंदर चाहे आपका बेला बेली जो भी पाट आता है हमारा वो सारा वो आनंद करा देंगे बाकी मैं करा दूँगा क्योंकि time का बहुत congested है नहीं तो मैं करा देता ज्यादा नहीं है मेन होता है उसके अंदर समझना ठीक है है एक बेल्मिंटेंट प्लेज ठीक है बेल्मिंटेंट प्लेज जब law पढ़ेंगे तो पता चलेगा कि जिसे हिंदी में सुत्रुपगी कहते हैं कि अगर आपने किसी को कोई समान दे दिया तो इसका मतलब यह नहीं होता कि आप उसक मोबाइल को तोड़ दिया तो मैं आपके उपर केस कर सकता हूं मेरे को उसी कंडिशन में मिलना चीए वापस चलिए कहता है सुभास इलेक्ट्रोनिक हैस दा ब्रांच इन चंडिगर्ड एड ग्वालियर हूम गुड्स और इन्वाइस कॉस प्लस 25 परसेंट सर कॉस प्लस 25 परसेंट है सीधी सी बात है कितने परसेंट पे खेलेंगे हम 20 परसेंट पे करेंगे दा फॉलविंग इन्फर्मिशन ट्रांजेक्शन चंडिगर्ड ब्रांच फियर एंडिट 31 मार्च कहता है स्टॉक एट इन्वाइस प्राइस ओपनिंग बैलेंस है तो बैलेंस बीडी बैलेंस बीडी सर 40,000 बैलेंस बीडी केबाद डेटर का अकाउंट बीडी टू बैलेंस बीडी 12,000 सर एक पटी कैश बोला है मैं यहीं पैटी कैश बना हुँआ तो जादा बढ़िया है एक पैटी कैश एकस्पेंस अकाउंट भी बना देंगे बोला नहीं है इसने चलिए सर इसके पैटी कैस expense का डेड़ सो रुपिया तो ये पैटी कैस हमारे क्या होता है सर पैटी कैस हमारा होता है क्या एसेट ध्यान रखिएगा क्यूं होता है सर एसेट चलो चर्चा करी लेते आ गए तो पैटी कैस का मतलब होता है कि आपको honor एक खटा लमसम amount दे देता है कि कोई भी अगर office में आता जाता है तो उसके लिए खर्चे यानि रोज मर्रा के खर्चे के लिए खटा पैसा दे दिया मैंने मानलो आपको 5000 रुपे दे दिया डेली के खर्चे के लिए मैंने दे दिया तो म इसे ही आप खर्चते जाओगे कि इधर लिखते जाओगे buy side तो सबसे पहले इधर क्या आएगा to balance BD आएगा और जो बच जाएगा वो किदर आएगा buy balance CD अगर head office मुझे पैसा देता जाएगा देता जाएगा मैं इधर लिखूँगा और balancing figure इधर जो भी निकलेगा इस side मे आपने बोला 500 रुपे मेरे पास बचे हुए हैं तो मैंने बोला भाई बाकी कहां गए आपने बोले 25 रुपे क्या हो गए खर्च और P&L के अंदर खर्चा आता है तो यहां पैटी कैस अगर मुझे लिखना होगा तो खर्चा बताईए कितना लिखूँगा मैं 1000 2000 या कितना 25 रुपे लिखेंगे कहानी यह है पैटी कैस का आप अकाउंट बनाना चाहते हैं तो अकाउंट बनाईए नहीं तो नॉर्मली ऐसे भी केल्कुलीट कर सकते हैं सुभे मिर पास इतना था बाद में इतना आया मिर पास और बच्चा इतना तो बाकी डिफरेंस के आगे हमारा करते हैं स见 यह ही चीज पता हम कहां करा करते थे लिबर सिस्टम में क्या करते थे लिख दया खिलोजिंग बैलिंस यहां liख दिया और जे एचंच ओंने दी वह यहां लिख दिया यही तो उससे क्या होता था overall automatically खर्चा यहां पर आ जाता था जैसे कि मैं इसको अगर put करूं तो opening balance इधर closing balance कितना 500 और मैंने कितना दिया तो ultimately देखो consume कितना आ गया आ गया ना 25 तो वहां वाले पे debtor system के अंदर हम दिखाते थे opening closing और इधर पड़ेगा तो इसलिए यहां पर मैं एक account बना लूँ या आपका normally यूज कर लूँ तो सबसे पहले petty cash में क्या आ जाएगा इस side में sir to balance to balance bd फिर by balance cd सर bd सवाल में 500 रुपे कहता है आ जाएए sir आगे हम petty cash के बाद आ जाते हैं transaction 212 में good sent to branch at invoice चार बीस तू गुट सेंट इसके बाद कहता है के गुट रिटन टु एच्चो हैड ऑफिस इन वाइस प्राइस बाइर रिटन इसके बाद cash sales तीन लाग एक लाग पांच हजार क्रेडिट सेल्स हो गया क्रेडिट सेल्स हो गया नॉर्मल लॉस अब देखो नॉर्मल बता दिया इसने देखो कितना आसान क्या है क्या है जैसे की दुकान गोडाउन से समानना छोटे मोटे चोरी हो जाते हैं उससे प्लीफर्ड बोलते हैं जैसे मान लेते हैं कि चुहे ने खा लिया तो वह प्लीफर्ड के अंदर हो जाता है ठीक है तो छोटी-मोटी चूरी को कहते हैं तो गुटस प्लीफट कौन सा लॉस होगा एब्नर्मण मैं थोड़ा शॉट कट लिखे रहा हूं श्राट फ़र्म में गुटस लॉस वाइफाइर यह कौन सा लॉस होगा loss by fire इसके बाद insurance company paid loss by fire जब insurance company payment करती है तो याद होगा P handle में मैंने लिखवाया था format में के भाईया ये होगा आपका trading और ये होगा trading और insurance company दे तो इधर लिख देना कितने? 4-3 चलिए insurance company ने 3,000 दिया cash sent for petty cash 32,000 रुपए cash sent for petty expense तो किसने भीजा? head office ने बोला ले भाई 32,000 खर्च कर लिए तो ठीक है भाई 32,000 खर्च करने की बात कर रहे हैं तो HO से आज गया पैसा इसके बाद bad debts चंडीगड तो bad debts सिधर आ जाएगा और यही bad debts दूसरी entry यहां भी कर देंगे हम two bad debts इसके बाद goods transfer to gualier branch under instruction gualier branch को transfer देखो two word है तो हमने दिया होगा और वैसे भी देख लो हम कौन से branch बना रहे हैं हम बना रहे हैं क्या चंडीगड और हम gualier को transfer कर रहे हैं तो इसका मतलब सर अगर हम किसी को दे रहे हैं तो हमारा stock कम हो रहा होगा तो हम किदर लिखेंगे buy goods transfer कितने का बारा सब्सक्राइब और कहता है कि गुड्स ट्रांसफर टू गौलिया एस पर दा इंस्ट्रक्शन प्रॉम एच्चो अच्छा यह पूरा यही पार्ट है न इन्सॉरेंस चार्ज पेड बाई एच्चो एच्चो ने पेड किया भाई या कोई भी पेड करा खर्चा तो हमारा खर्चा रहेगा और यहां आ जा इसके बाद बैलेंस पैटी कैश का दे दिया बैलेंस डेटर का दे दिया डेटर का बाई बैलेंस सीडी कितना है डेटर का और इस टॉक का बोलता है हम नहीं बता रहे तुम बताओ और पैटी कैश का कितना दे दिया डाई सो तो सर यहां पर जो भी निकलेगा वो कंज्यूम निकल जाएगा फटा फट निकाले लेते हैं बत्तिस और धाई सो माइनस करो क्या आ जाएगा बाई कंज्यूम या या बाई एक्समेंस कितना हैगा माइनस करो 31,000 और यह 31,000 खर्चा है क्योंकि तो यह खर्चा आ जाएगा तू पेटी कैस यह थटी हाँ तो यह अच्छा इधर 150 इधर 250 करते 30 कितना आएगा यह है 3931 सही बोल रहा है 900 30,000 हैगा ठीक है आज आते हैं पेटी कैस हो गया यह हो गया goods transfer to Gualier given as in transit कहता है भाई है जो मैंने समान भेजा ने Gualier वो transit में है रस्ते में है तो मैंने भेजा है न तो भाई रस्ते में तो तू समझ अगर मेरे पास आ रहा होता तो फिर मैं समझता सिधी बात है तो इस transfer का कोई मतलब नहीं है prepare branch stock बना रहे हैं adjustment बना रहे हैं सारी चीज़े हम बना के चल रहे हैं किसी के उपर question mark तो हमने नहीं लगाया अभी तक यानि सब कुछ कर रहे हैं कहता है cost plus 25 यानि 20% पर काम करने वाले हैं हम किस में ओके अब बात करते हैं फटा फट यहां से total करने का total करो 40, 420, 460, 500 मैंने देखो फटा फट कर लिया total आपने भी करना है balancing figure निकालो क्या आता है 4, 6, 500 फटा फट से निकालो तेजी में मैं इसको भी बंद कर दूँ यहां two credit sales debtor को भी ध्यान देखना देखो credit sales उठागे लिखना हूँ यही रखा था सवाल में एक असी, एक बीस, तीन लाक buy cash क्या कहां पर एक लाक यह चलो उपर आला बताओ मैं देख लेता हूँ पर्टी बना रहा है पक्का नहीं भाई, book के अंदर कुछ भी दे रखाँ, हमारा भी आना चाहिए न यहीं आ रहा है, सेम आ रहा है ठीक है, देख लो एक बार, mobile में देखो, ऐसी गलती होई जाएगी अब चलिए, यह account prepare यहां से balancing figure निकाल लिए, क्या निकलेगा यहां से balancing figure, cash एक तालिस, एक सो पचास, चलिए दिखा दो calculator नहीं निकल रहा था बारह हजार, असी हजार, एक लाग, माइनस चार सो, पान सो, ग्यारा हजार यह आ गया, एक अस्सी एक सो बारह हजार, एक सी, चार सो अना, ठीक है ना, चलिए, अब loading की बात करते हैं, यह account भी बन गया, अब loading इस पे निकलेगा, इस पे निकलेगा, इस पे सब पे कितना लगीगा, 20-20%, buy side में आएगा, ठीक है, आब बताइएगा देखके तो buy side में loading आएगा, पहले opening stock पे loading, 40 पे 20% buy आपका goods sent पे loading, आपका कितना था, 41, 4, 4, 20 का 84, इसके बाद क्या था सर, buy goods return भी था ना, return कितना आएगा, 500 का return ही था, 500 का, कितना आएगा, हाँ return पे कहा था, दूसरा अलगी return पे लगेगा, एक minute, एक minute, हाँ return पे नहीं आएगा, इस पे नहीं आएगा, इस पे नहीं आएगा, बाकि यह वाला रिटन पर आएगा यह वाला रिटन पर आएगा तो तो लोडिंग किस-किस चीज पर लोडिंग है यह बता दो मुझे इसको नहीं कि आपर कॉपी कर लेते हैं नॉर्मल लॉस और लोग बहुत सारा लिख रहे हैं रिटन पर आगया हमारा 3,000 ट्रांसफर 12,000 गुट्स ट्रांसफर 12,000 पर कितना आएगा 2400 यहाँ पर आगया पहले हमारा क्या है रिटन कितना था ट्रांसफर इसके बाद नॉर्मल लॉस पूरा ही कितने इसके बाद सोटेस था सोटेस था फूरीफ़र था न 1 नॉर्मल लॉस है हमारा और 1 गुल फूर फूर है 2 और है 3 और है तो सर एक आगया हमारा लॉस बाई फूर कितने रुपह था 1 पूर और टू लोडिंग क्लोजिंग स्टॉक बताईए ये कितना था कि लीफर्ड पे यहाँ छे सो तो यहाँ पे छे सो था तो चौदा सो यहाँ फायर पे आर्ट सो तो यहाँ यहाँ बारा सो पे चल रहे न अब लोडिंग क्लोजिंग पे क्लोजिंग कितना अबनॉर्मल है न तो अबनॉर्मल लॉस्ट वाइफायर में चार हजार का आठ सो आगया और उदर बत्तिस सो आएगा फिर मैंने बारा लिखा है ठीक है अब आ जाते हैं आगे किस का एक एकतालिस एक सो पचास का बीस परसेंट 28 230 28 230 अब फटा फट से निकालते हैं जीपी 84 और 8 92 अब माइनस कर दो 92 माइनस में 3000 माइनस में 2400 माइनस में 350 800 माइनस 600 56 250 चेक करिये GP हाँ 620 मेरे कैलकुलेटर में यह दिख रहा है मैंने बोल गलत दिया 56620 और बाई साइड में और इधर कर देंगे हम टोटल 69 और 2 आजाएगा हमारा नेट प्राफिट माइनस 400 माइनस 200 माइनस 31 900 माइनस 400 और माइनस 32 22 पानसो भी सार है और माइनस इसका कैलकुलेटर बड़ा खतरना आगा यह 1400 ठीक लिखा है मैंने इस पानसो एपनॉर्मल यह थूर्ट यह थूर्ट और कि इस पानसो भी सार है आंसर चेक करें ठीक है अब ध्यान दीजिए सवाल देखो हम करते जा रहे हैं थोड़ा मैं स्पीड लेके चल रहा हूँ लेकिन आप इसको एक बार आराम से देखिएगा और इस सवाल को दुबारा से करना है अपने चैप्टर में आप देख रहे हों कि घुमा फिरा कि अगर आपको बेसिक कंसेप्ट अगर स्ट्रॉंग तरीके से पता चल जाए तो आप सवाल को कर सकते हो थोड़ा आपको मैनेद करना होगा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि टाइम कम है नहीं तो मैं सारे सवाल बूर्ड प यह उła हूं कल दो आपको मैं सारे सलिएक अगर गूर्ड ब्सक कर टाइब कह दो जो आपको मैं सारे सारे क्योंक्रणित